हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Multiplication की एक शॉर्टकट ट्रिक। बड़े ध्यान से देखिए, ऐसे क्वेश्चंस हम करेंगे जिनमें sum of tens place digit 10 हो और वंस प्लेस डिजिट क्या हो, सेम हो। ध्यान से देखिए, स्टेटमेंट देख के, क्वेश्चन देख के आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। ये पीछे देखिए वंस प्लेस ये होती है, सभी पार्ट्स जो हम ले रहे हैं यहाँ पर सभी में देखिए वंस प्लेस यानी कि यूनिट्स प्लेस क्या है, सेम है। जैसे यहाँ पर seven seven one one six six, तो ये पहचान है इन क्वेश्चंस की कि यूनिट्स प्लेस सेम हो और जो टेंस प्लेस है आगे वाले नंबर उनको ऐड करने पे 10 है। जैसे eight plus two ten, three plus seven ten, two plus eight ten, six plus four ten. तो ये चीज़ हमने ध्यान रखनी है कि इस तरह के क्वेश्चंस हम कैसे करेंगे। आज देखिए एक स्टेप में इनके आंसर होंगे, ध्यान से समझिएगा कि इनको करना कैसे है। देखिए इधर टू टू ज़ार फोर, बस फोर को हमने क्या लिखना है, जीरो फोर लिखना है, ठीक है। अभी जैसे इस पार्ट में भी पीछे वाली दो वैल्यूज को मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, राइट। अब आगे क्या करना है, जैसे यहां पर एट टू ज़ार क्या होता है, एट टू ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन में ये वाला डिजिट ऐड कर दीजिए बस, एट टू ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस टू एटीन, यानी कि इसका आंसर क्या होगा, 1804। अभी इधर देख लेते हैं, सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में ये सेवन ऐड कर दीजिए यानी कि ट्वेंटी एट, तो टू एट फोर नाइन इसका आंसर होगा। आगे देखिए वन वन ज़ार वन, बस वन को जीरो वन लिख देना है। एट टू ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस वन सेवनटीन, तो ये आंसर कितना बनेगा, one seven zero one. Six six ज़ार थर्टी सिक्स, सिक्स फोर ज़ार twenty four, twenty four plus six thirty, so answer is three zero three six. इधर देखते हैं, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, सिक्स फोर ज़ार twenty four, twenty four plus four twenty eight, seven seven ज़ार forty nine, five five ज़ार twenty five, twenty five plus seven thirty two. बड़ी आसानी से ये क्वेश्चंस हम कर रहे हैं, बहुत अच्छे से समझ भी आ रहा होगा। एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, सिक्स फोर ज़ार twenty four, twenty four plus eight thirty two. इधर देखिए इसमें अब नाइन नाइन ज़ार एट्टी वन, सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में नाइन ऐड करेंगे तो थर्टी थ्री। I hope आपको ये अब कंसेप्ट समझ आ गया होगा कि करना क्या होता है। यूनिट्स प्लेस को डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके लिखो, टेंस प्लेस को आपस में मल्टीप्लाई करो और यूनिट प्लेस वाले डिजिट को ऐड कर देना है। मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूँ प्रैक्टिस के लिए, आप उनकी प्रैक्टिस करिएगा। यहीं पे ही लिख रहा हूँ, जैसे कि 15 मल्टीप्लाई 95, आप इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हैं।
45 मल्टीप्लाई 65, इसकी प्रैक्टिस करिए। 73 मल्टीप्लाई 33, और देखिए 51 मल्टीप्लाई 51, राइट। ये फोर पार्ट्स मैंने आपको दिए हैं, आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपने आप भी कुछ वैल्यूज़ लेके ट्राई करके देख सकते हैं। एक सिंगल स्टेप में बड़ी आसानी से आप इस क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं और बहुत हेल्पफुल है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चंस आते हैं बिल्कुल, जिनमें ये रूल्स, ये ट्रिक्स यूज होती हैं। आई होप आपको ये वीडियो भी पसंद आया होगा। हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर करते रहें। Thank you.